महाराज के बदलापुर में बीटे महीन एक घटना हुई थी जिसमें पूरा समाज जो है वो द्वेलित हो गया था रेलवे पर रेलवे प्लाटफॉर्म पर उस पे बहुत आक्रोश प्रदर्शन हुए बाहर भी होए थे कारण क्या था आपको बताते हैं इस पूरे प्रकरण में एक बच्ची के साथ लैंगी कत्या चाहर हुआ था जिसको लेकर जो परिवार था वो पुलिस टेशन गया लेकिन 8 गंते तक उनके साथ कोई कानूनी कारवाई नहीं की गई और ना ही कोई एफायर दर्श किया गया इ कि ऐसे मामलों में ततकाल एफायर रेजिस्टर होगा दूसरा है कि इसका जो इन्वेस्टिकेशन है वो बहुत फास तरीके से किया जाएगा तीसरा है कि इस पूरे प्रकरण में जब कोई केस रेजिस्टर होता है तो सर्टेन टाइम के बाद ऐसा होता है कि लोग जो महिला होती है जो अत्याचार की पीडित विक्टिम होते हैं वो अखेले रह जाते हैं उनका कोई कोई उनको रिस्पॉंड नहीं करता है इसके लिए अलग से कॉडिनेशन कमिटी जैसा एक निर्मान करेगी वह पुलिस टेशन में इसके लावा एक रिस्पॉंडेंट अधिकारी हों जैसे कहा जा सकता है कि महिला या बाल अत्याचार मतलब चाइंड या ब्यूज में या किसी भी कंडिशन में आगर उनकी साथ कोई अत्याचार होता है तो अब महिला है या जो फीमेल विक्टिम है वो अखेली नहीं है उनके साथ पुलिस के साथ कॉडिनेट करने के लिए रिस्पॉंडेंट अधिकारी जस्टिस सिस्टम में कॉडिनेट करने के लिए अलग टीम और इसके साथ ही जो विक्टीम है उन से कॉडिनेट करने के लिए आफिसस न्योक्त किये जा रहे हैं इस पूरे महाराश्ट्रों की जो सरकार है मायोती सरकार उन्होंने ये संग्याल लेकि ये कारी किया है तो उनके इस कारी आप कितने नमबर्स देते हैं कमेंट करके जिरू बता है